So hello everyone, welcome back. मैं हूं Kritika and this is O2 IAS Academy. हम लोग यहाँ पर himachal के Current Affairs discuss कर रहे हैं। Himachal के किसी भी एग्जाम की अगर आप तैयारी करते हैं तो सबसे अच्छा सोर्स Current Affairs का न्यूज़पेपर होता है, मैगजीन होता है, और एक जगह Himachal के तो नहीं मिलते, इसी के लिए हम लोग एक ही जगह कंपाइल करके आपको ये देते हैं। प्री और मेंस दोनों ही पर्सपेक्टिव से इसको यहाँ पर कवर करेंगे। कुछ टॉपिक्स मिक्स मिक्स भी होते हैं तो उनको मैं पैरेलली जो है बताती जाऊंगी और कहाँ कहाँ से सवाल पूछे जाते हैं वो भी बताऊंगी। तो आज हम लोग फर्स्ट वीक ऑफ जनवरी यहाँ पर कर रहे हैं, नए साल के साथ में शुरुआत कर रहे हैं। एंड uh, अगर आप पिछले साल के भी देखना चाहते हैं तो अलग से एक प्लेलिस्ट बनी हुई है, ईयर एंड रिव्यू भी मैं इसका करूँगी, so do check it out. और कुछ क्वेरीज रहती हैं, so this is the Instagram handle, आप मुझे भी कॉन्टैक्ट कर सकते हैं या फिर ऊपर दिए गए नंबर पे कॉल कर सकते हैं for any kind of query. In lectures के पीडीएफ्स जो हैं वो आपको हमारी मोबाइल एप्लीकेशन पर मिलते हैं, इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। और भी बहुत सारी चीज़ें अवेलेबल है, फ्री स्टडी मटेरियल में पीडीएफ्स हैं और टेस्ट सीरीज़ हो गए, daily current affairs हो गए, तो एक बार देखिएगा ज़रूर कि आपको प्रेपरेशन में क्या चीज़ हेल्प करने वाली है। ठीक है, तो शुरुआत करते हैं जी। आ, इस महीने जो है, इस वीक में हमें बहुत सारी अपॉइंटमेंट्स देखने को मिल रही हैं, जिनके ऊपर सवाल पूछ लिए जाते हैं कभी-कभी। छोटे जो एग्जाम है स्पेसिफिकली वो उनके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहते हैं। Then is mains related news, जिसमें हम लोग थोड़ा सा डिटेल में यहाँ पर देखने वाले हैं। तो सबसे पहले हम लोग शुरुआत करेंगे the five day winter carnival begins in Manali. तो मनाली में विंटर कार्निवल यहाँ पर मनाया जाता है, पाँच दिन का है और 1977 से इसको मना रहे हैं। इस बार ग्यारहवां है और इसमें बेसिकली जो हमारा कल्चर, ट्रेड, ट्रेडिशन, इन सबको शोकेस किया जाता है कि किस तरीके से जो हमारा कल्चर है वो बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। बहुत सारे और जो आपके स्टेट्स हैं उनके भी लोग यहाँ पर आते हैं across the country as well as internationally भी टूरिस्ट यहाँ पर इसको स्पेसिफिकली देखने के लिए आते हैं। इसका मेन अट्रैक्शन क्या होता है? The winter queen festival. अभी ये झंझेली की जो है अर्जू राणा वो यहाँ पर बनी है, एज वेल एज यहाँ पर जो है इस बार नाटी भी की गई। जितने भी महिला मंडल हैं उनमें से हज़ार जो औरतें हैं वो साथ में आई और उन्होंने महानाटी की। ठीक है जी, इसकी शुरुआत किसने की थी? इसकी शुरुआत की थी हरनाम सिंह जी ने। तो he is also the one जिन्होंने आपका जो माउंटेनियरिंग एंड अलाइड स्पोर्ट्स का इंस्टीट्यूट है वो भी शुरू किया था और ये आपका जो विंटर कार्निवल है इसको भी यहाँ पर शुरू किया था। अब एक चीज़ मुझे यहाँ पर बतानी है, that is अगर आप आकाश पब्लिकेशन पढ़ रहे हैं जो आपकी Himachal दर्पण है, उसमें लिखा गया कि ये एक इंटरनेशनल फेयर है, तो ये एक इंटरनेशनल फेयर नहीं है। याद रखना है इस बात को कि कई कई बुक्स में अलग अलग चीज़ें रहती हैं, उसमें बहुत सारी चीज़ें सही भी हैं, लेकिन जो गलत है उसको जो है एक बार अपनी बुक में करेक्ट कर लेना है। ये एक इंटरनेशनल फेयर नहीं है, ये बिल्कुल इंटरनेशनल ऑडियंस को या टूरिस्ट को अट्रैक्ट करता है, लेकिन इंटरनेशनल फेयर नहीं है। जो है ये एक यहाँ पर बस कार्निवल है और नेशनल और इंटरनेशनल लेवल के लोग जो हैं इसको यहाँ पर विजिट करते हैं, आते हैं और टूरिज्म के लिए बड़ा इवेंट यहाँ पर बन जाता है। ठीक है जी, नेक्स्ट हम लोग देखते हैं अर्ली वार्निंग सिस्टम जो है लैंडस्लाइड्स के लिए लगाया गया। ये मैं आपको डिजास्टर मैनेजमेंट में हर बार पढ़ाती हूँ, मेंस में भी। तो बेसिकली क्या है, himachal जो है वो बहुत ही ज़्यादा, there are 33 total number of natural disasters हो सकते हैं, उसमें से 25 himachal में प्रोबेबिलिटी है कि उनकी जो चांसेस हैं वो हाई हैं। तो इसी के लिए प्रिवेंशन के तौर पर बहुत सारे अर्ली वार्निंग सिस्टम जो पहले डिटेक्ट कर दे कि लैंडस्लाइड आने वाला है, एवलांच होने वाला है या आपका क्लाउड बर्स्ट होने वाला है, तो उसके लिए सिस्टम्स लगाए जाते हैं। अभी ये पायलट बेसिस पे चलते हैं क्योंकि टेक्नोलॉजी जो है वो धीरे-धीरे यहाँ पर अपना डेटा इकट्ठा करेंगे, ट्रांसमीटर्स लगाए गए हैं, सेंसर्स लगाए गए हैं, वो डेटा इकट्ठा करेंगे, उसके बाद में जो है ये पूरा प्रॉपर यहाँ पर चलेगा। लेकिन इस तरीके के जो अर्ली वार्निंग सिस्टम है ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। जैसे लाहौल में अर्ली वार्निंग सिस्टम एवलांच के लिए लगाया गया है, ऐसे ही इनको जो है अपनी लिस्ट जो है उसमें ऐड करते रहना है क्योंकि बहुत ज़्यादा अनस्टेबल एरिया जो है वहाँ पर बहुत अच्छे रहते हैं। हम लोग ऑलमोस्ट हर साल अगर आप जून जुलाई का टाइम देखोगे तो आता है कि इतने ट्रैकर्स गए, इतने लोग मर गए, वहाँ पर दब गए। तो ये जान माल का जो नुकसान होता है ये उसको पहले ही बचा सकता है ताकि उस एरिया को जो है यहाँ पर खाली किया जा सके। नेक्स्ट आ गए himachal के स्पीकर इलेक्ट किए गए कुलदीप सिंह पठानिया। तो ये डायरेक्टली अपॉइंटमेंट है, इसको याद रखना है। इनके बारे में क्या चीज़ें पता होनी चाहिए। तो हिमा जो स्पीकर हैं वो कौन होते हैं, लोकसभा के भी होते हैं, विधानसभा के भी होते हैं। एंड they जो आपका विधानसभा का स्पीकर है उसकी जो पावर्स हैं, फंक्शंस हैं, वो कहाँ से आते हैं, आर्टिकल 178 से। क्या होता है इसका मेन फंक्शन या पावर जो हम कह सकते हैं, that is to maintain the decorum of the house, है ना। वोटिंग का अगेन वोट नहीं करना होता है अनटिल अनलेस एक टाई जो है उसको यहाँ पर ब्रेक करना हो। Then he can adjourn and suspend the sitting of the house, and he can also suspend and expel the members of the house for unruly behavior. So ये आप जो है पॉलिटी में इसको और भी डिटेल में पढ़ते हैं। फिर इसकी वैकेंसी है, रिमूवल है, ये आपने एक बार देख लेना। सो नेक्स्ट हमारी न्यूज़ है, हमारे सीएम ने जो आपके फॉर्मर सीजेआई हैं मेहर चंद महाजन, उनकी मूर्ति जो है उसको अनवेल यहाँ पर किया। तो ये आपके पीपल इन न्यूज़ हो गए या पर्सनालिटीज़ जिनके बारे में आपको पता होना चाहिए। मेहर चंद महाजन ये बहुत इंपॉर्टेंट हैं। क्यों है इंपॉर्टेंट? तो सबसे पहले इनकी हिस्ट्री पीछे से ही देख लेते हैं। He was born in Tikka Nagrota in Kangra in 1887, 1889, sorry 1889 में यहाँ पर पैदा हुए थे। उसके बाद उन्होंने अपनी ग्रेजुएशन की, एमएससी केमिस्ट्री, इमेजिन कीजिए उस वक्त में एमएससी केमिस्ट्री, और उसके बाद में एलएलबी किया उन्होंने 1912 में। तो उसके बाद वो लॉयर बन गए और प्रैक्टिस करने लगे, धर्मशाला में किया, उसके बाद गुरदासपुर गए, लाहौर गए और 43 तक वहाँ रहे।
फिर क्या हुआ, जो महाराज थे जम्मू एंड कश्मीर के, उन्होंने उनको बुलाया प्राइम मिनिस्टर बनने के लिए जम्मू का। तो जब ये एक्सेशन हुआ था इंडिया में जम्मू कश्मीर का, उस वक्त वहाँ के प्राइम मिनिस्टर जो थे आपके मेहरचंद महाजन थे, राइट। उसके बाद में फिफ्टी फोर में जाके ये third chief justice of India भी यहाँ पर बने और इनको जो है ये श्रद्धांजलि देने के लिए यहाँ पर इनका स्टैचू जो है वो भी बनवाया गया, ठीक है। नेक्स्ट है अगेन अपॉइंटमेंट है, Bharat Khera appointed as the principal secretary to CM Sukhvinder Singh Sukhu. So ये आपका अपॉइंटमेंट है, डायरेक्टली इसको याद कर लेना है। नेक्स्ट है centre approves some amount to Sunni dam hydro power project. तो देखो याद रखना है कि हर न्यूज़ में घुसना नहीं है। अब जैसे ये न्यूज़ है, याद करने की ज़रूरत नहीं है कितना पैसा आया है, कितना इसका लाइक जो मेगावाट कितना पावर ये यहाँ पर जनरेट करता है, लेकिन थोड़ा सा आइडिया होना चाहिए कि सुन्नी डैम हाइड्रो प्रोजेक्ट है कहाँ पर। तो कहाँ पर आता है सुन्नी? सुन्नी आता है आपका शिमला में। तो शिमला और मंडी के बीच में जहाँ पे सतलुज बहती है, ये वहाँ पर इसको बनाया गया है, कमीशन किया गया है। तो बस इतना सा इसके बारे में पता होना चाहिए। नेक्स्ट है जो हमारे सीएम है उन्होंने हाथ से हाथ जोड़ो अभियान भी यहाँ पर शुरू किया है। सिंस राहुल गांधी जी का अभी भारत जोड़ो यात्रा चल रही है, तो उसी को जोड़ने के लिए यहाँ पर साथ में हाथ से हाथ जोड़ो अभियान शुरू किया गया। सो नेक्स्ट न्यूज़ आ गई हमारी, पालमपुर चुंजा ग्लेशियर रोपवे का जो प्रोजेक्ट है वो डिले कर दिया गया है। ये मैंने पहले भी पढ़ाया था जब ये अप्रूव किया था। तो अगेन रोपवे तो बहुत सारे प्रोजेक्ट्स इस तरीके के बन रहे हैं, हमारे मेंशन किए गए हैं इकोनॉमिक सर्वे में भी, जैसे धर्मशाला, मैक्लोडगंज। इंपॉर्टेंट क्या है? इंपॉर्टेंट है इसका नाम पालमपुर थाथरी चुंजा। ये चुंजा जो ग्लेशियर है इसके ऊपर सवाल पूछ लिया जाएगा, ये कहाँ पर है, कौन सी रेंजेस में है। तो ये आता है आपका धौलाधार रेंजेस में। अगेन इस न्यूज़ में और कुछ इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन जब आपने ग्लेशियर्स पढ़े होंगे आपने उसमें चुंजा ग्लेशियर नहीं पढ़ा होगा, तो उस तरीके से ये यहाँ पर इंपॉर्टेंट है। और भी बहुत सारे रोपवे प्रोजेक्ट्स जो हैं वो इनिशिएट किए गए हैं। धर्मशाला जो आपका मैक्लोडगंज वाला है वो रहेगा, आदि हिमानी चामुंडा जी है, पालछन टू रोहतांग है कुल्लू में, भुंतर और बिजली महादेव। तो ये बन रहे हैं धीरे धीरे, एकदम से नहीं बनेंगे तो, लेकिन इनके नाम पता होने चाहिए कि कहाँ कहाँ पर ये है, right. Next news is nature conservation centre and museum to be set up in Kullu. अब ये जो है एक टूरिज्म को अट्रैक्ट करने के लिए यहाँ पर शुरू किया गया है। पार्वती फॉरेस्ट डिवीजन जो है वहाँ पर अवेयरनेस लाने के लिए लोगों में कि किस तरीके की जो रिच बायोडाइवर्सिटी है उसके लिए यहाँ पर इंफ्रास्ट्रक्चर बनाया जा रहा है। इंफ्रास्ट्रक्चर में क्या क्या रहेगा, वहाँ पर एक्वेरियम्स बनाए जा रहे हैं, कैफेटेरिया जो है, थ्री डी मॉडल्स हो गए, हिमालयन एक्वा वर्ल्ड। बेसिकली लोगों को अवेयर किया जाएगा कि जो बायोडाइवर्सिटी है वो कितनी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, और सिंस इतना सुंदर इंफ्रास्ट्रक्चर बनेगा लोग अवेयर तो होंगे ही, लेकिन साथ में जो है टूरिज्म के लिए भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट यहाँ पर हो जाता है। तो इस तरीके से ये बनाया गया।
नेक्स्ट, ये वाली न्यूज़ जो है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आ, ये है illegal construction unabated in seismic zone five. तो क्या है इलीगल कंस्ट्रक्शन तो होती रहती है, लेकिन ये पूरा कॉन्सेप्ट आपको पता होना चाहिए। तो क्या है Himachal, as I told you, जितने there are thirty three kinds of natural disaster, जिसमें से पच्चीस जो है Himachal में हो सकती है, उनके प्रोन है। इसमें भी अगर हम लोग अर्थक्वेक प्रोफाइलिंग की तरफ जाते हैं तो हम क्या देखते हैं कि इस तरीके से Himachal जो है ये आपका जोन फोर है और ये है आपका जोन फाइव, जो ज़्यादा रेड वाला है वो जोन फाइव है। तो ये यहाँ पर इसमें Himachal आता है, यानी कि यहाँ पर अर्थक्वेक आने के चांसेस जो हैं वो ज़्यादा हैं। और कोई स्लाइट ट्रिगर जो है, थोड़ा सा भी ट्रिगर करने से क्या होगा, यहाँ के जो स्लोप्स हैं वो डिस्टेबलाइज हो सकते हैं। इसी के लिए आपने अभी एक न्यूज़ भी सुनी होगी जोशीमठ की, है ना। उत्तराखंड के चमोली डिस्ट्रिक्ट में एक जगह है जोशीमठ, वहाँ पर क्या हुआ, स्टोरी टाइम, वहाँ पर क्या हुआ कि पहाड़ों से जो है पानी रिसता रहा और नीचे ना एक बहुत बड़ा रिजर्वॉयर बन गया पानी का। अब जब वो इतना ज़्यादा पानी कैपेसिटी जो है यहाँ पर कैरी कर रहा था तो वो टूट गया और वो जो सारा पानी है वो कहाँ चला गया, नदियों में चला गया। लेकिन अब क्या हुआ, नीचे जो है वो हॉलो बन गया और जो पहाड़ है वो उसमें सेटल होने लगे। सेटल होने लगे तो उसके ऊपर रोड्स थे, उसके ऊपर क्रैक, घर थे जिनमें क्रैक्स आने शुरू हुए और सब कुछ जो है बैठना शुरू हुआ। अब क्या हुआ, उसको जो है फाइनली जियोलॉजिस्ट ने बोला कि ये अनसेफ है रहने के लिए, उसको डिक्लेयर कर दिया गया कि यहाँ पे नहीं रहना है और टेम्परेरीली लोग जो हैं इधर उधर चले गए। सेम हालात जो हैं वो आपके इस एरिया में भी हो सकते हैं। क्यों? अनस्टेबल है बहुत ज़्यादा। ये जो हम लोग कंस्ट्रक्शन की बात कर रहे हैं, रैम्पेंट और अनप्लान्ड इलीगल कंस्ट्रक्शन वहाँ पर की जा रही है, तो जो स्लोप्स हैं, जो पहाड़ हैं, वो अपनी मैक्सिमम कैपेसिटी तक पहुँच गए हैं। तो इस तरीके से ये जो आपको जोन फाइव है ये हाई रिस्क डैमेज एरिया है, है ना। तो यहाँ पर बहुत मेन मेन शहर जो हैं या हमारे जो टाउन्स हैं वो बसे हुए हैं, इसी के लिए यहाँ पर बैलेंस आउट करना इसको बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और ये जो इलीगल कंस्ट्रक्शन है इसको किस तरीके से यहाँ पर कंट्रोल किया जाएगा वो गवर्नमेंट के ऊपर बात आती है, ठीक है। नेक्स्ट आ गई MNREGA attendance to go digital in Kangra district. तो मनरेगा हम लोग जानते हैं क्या है, सौ दिन की गारंटीड एम्प्लॉयमेंट यहाँ पर देता है कि हमारा जो है कुछ राइट्स हैं जिनके अंतर्गत ये यहाँ पर दिया जाता है। इसके मैक्सिमम जो हमें यूज़र्स हैं वो भी कौन देखने को मिलते हैं, यूज़र तो क्या, बेनिफिशरीज जो हैं वो विमेन हैं, ठीक है। लेकिन यहाँ पर एक और चीज़ देखने को मिलती है कि घोस्ट यूज़र्स बहुत सारे होते हैं, जो आपके पंचायत के प्रधान हैं वो मस्ट्रोल जो है उसको फोर्स कर लेते हैं, अटेंडेंस पेपर जो है वो बना लेंगे अपने हिसाब से, कुछ कोई आ रहा है कोई नहीं आ रहा है, पैसे किसी और को जा रहे हैं। सो, इसी को मैनेज करने के लिए फाइनली इसको डिजिटलाइज किया गया है national mobile monitoring software application के ऊपर। तो अभी जो है ये सारा का सारा यहाँ पर डिजिटलाइज हो जाए, राइट। ये आपके पढ़ने के लिए है दी बैकग्राउंड ऑफ मनरेगा, किस तरीके से दो हज़ार पाँच में शुरू हुआ, सौ दिन का कारोबार ये यहाँ पर कारोबार कारोबार रोजगार। <laughs> ये सौ दिन का यहाँ पर रोजगार देता है और जो है और बहुत सारी चीज़। नेक्स्ट न्यूज़ है हमारी anti conversion amendment bill gets Himachal governor's nod. तो हमने एंटी कन्वर्जन बिल पिछले साल पढ़ा था। इसमें क्या था कि सबसे पहले तो मास कन्वर्जन या एक दो बेसिकली दो या दो से ज़्यादा लोगों का जो रिलीजन चेंज है वो यहाँ पर नहीं हो सकता है साथ में, इसके ऊपर प्रतिबंध लगाया गया था। तो अभी जो है इसमें कुछ चेंजेस लाए गए हैं, अमेंडमेंट इसमें की गई है। इसमें बात की गई कि जो आपका पेरेंट रिलीजन है, जैसे आप एक रिलीजन से दूसरे में शिफ्ट कर रहे हो तो जो पेरेंट रिलीजन है उसकी जितने भी बेनिफिट है आप उनका बेनिफिट नहीं ले सकते हो। और इसमें कास्ट को भी ऐड किया गया है, जैसे कि आप एसटी हैं या फिर एससी हैं, अगर आप अपना रिलीजन कन्वर्ट करते हैं तो आप एसटी एससी के जो बेनिफिट्स लिया करते थे उनको आप नहीं ले सकते। एज वेल एज इसमें और भी बहुत सारे मेंशन किए गए हैं कि अगर शादी करवा के ज़बरदस्ती कन्वर्जन किया जाता है उसमें फ़ाइन है, दस साल की जेल है, और बेसिकली जो फोर्स्ड कन्वर्जन है ये उसको यहाँ पर फ़ाइन है, इम्प्रिजनमेंट है उसके बेसिस के ऊपर। लेकिन जो मेजर इसका अमेंडमेंट है वो क्या है कि जितने भी आपके बेनिफिट्स आप एक रिलीजन से लिया करते थे, कास्ट से लिया करते थे, वो जो है वो आगे दूसरे रिलीजन में शिफ्ट नहीं होंगे, वो जो है वो यहाँ पर बंद हो जाए। सो नेक्स्ट न्यूज़ है हमारी wetlands crucial to conserve biodiversity. अभी एक सेमिनार हुआ <clears throat> बिलासपुर में, उसमें बात की गई कि जो हमारे वेटलैंड्स हैं वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और हमारे फ्लोरा और फौना जो कितनी वैरायटी के होते हैं उनको कंजर्व करने के लिए। अब मैं आपको एग्जांपल दे देती हूँ, जैसे पोंग डैम है, है ना, वहाँ पे there are around fifty five thousand birds जो हर साल माइग्रेट करते हैं फ्रॉम कजाकिस्तान एंड लाइक दूर के एरिया से, माइग्रेटरी बर्ड्स हैं। तो ये जो बायोडाइवर्सिटी है इसको कंजर्व किस तरीके से किया जाएगा, जब उन वेटलैंड्स को भी कंजर्व किया जाएगा, है ना। अब क्या होते हैं वेटलैंड? तो बेसिक आइडिया is कि जहाँ पे लैंड और वाटर जो है, रामसार साइट में कन्वेंशन में इसको बहुत अच्छे से डिफाइन किया गया, जहाँ पे लैंड और वाटर जो है वो साथ में आ, वो बेसिकली जहाँ पर मीट करते हैं वो जो एरिया है वहाँ की बायोडाइवर्सिटी रिच होती है as compare to just land और जस्ट वाटर, ठीक है। और फिर ये इंपॉर्टेंट क्यों है? तो इस सेमिनार में क्या कहा गया कि जैसे हम लोग फॉरेस्ट को बोलते हैं they are the lungs of earth, उसी तरीके से ये जो वेटलैंड्स है ना ये किडनीज है। किडनीज क्या करती है? किडनीज करती हैं फिल्टर आउट करती हैं सारे वेस्ट को। उसी तरीके से ये जो आपके वेटलैंड्स हैं ये फ्लड्स और ड्रॉट्स के लिए बफर बनते हैं, फ्रेश वाटर का प्राइमरी सोर्स होते हैं, न्यूट्रिएंट्स और केमिकल्स को यहाँ पर रिसाइकल करते हैं, एज वेल एज जो बहुत सारी यहाँ पर अगेन लोग हैं आसपास वाले वो अपने लाइवलीहुड के लिए, अपने फूड के लिए डायरेक्टली जो है इन वेटलैंड्स के ऊपर क्या करते हैं, डिपेंड करते हैं। सो, इसी तरीके से आप इस कंपैरिजन को जो है बहुत खूबसूरत तरीके से लिख सकते हो कि जो आपके आपके लंग्स ऑफ the earth जो है फॉरेस्ट को कहा जाता है, इनको किडनीज कहा जाता है, और किडनीज जो है they are as much as important as the lungs. तो that is why we have to conserve the wetlands in order to conserve our biodiversity. So next news है हमारी लेपर्ड सेंसस हो रहा है ऊना में, अभी स्टार्ट किया गया है जूलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया ने। प्रोजेक्ट का नाम है population estimation of a common leopard and black bear in Himachal Pradesh. तो याद रखना है, जब भी हम सेंसस के बारे में सोचते हैं लेपर्ड का, तो आपके दिमाग में स्नो लेपर्ड आएगा। ऊना में कर रहे हैं तो हम लोग कॉमन लेपर्ड की बात कर रहे हैं, जहां पर बहुत ज़्यादा ह्यूमन और एनिमल कॉन्फ्लिक्ट देखने को मिल रहा है, है ना, क्योंकि ये बाहर घूमते हैं तो जो ह्यूमंस के साथ में इंटरेक्शन होती है, वहाँ पर क्या देखते हैं हम लोग, जो है जान माल का खतरा जो है यहाँ पर होता रहता है, कॉन्फ्लिक्ट होता रहता है, तो उसी के लिए इसको यहाँ पर किया जा रहा है। अभी एक और चीज़ क्या है कि कर रहे हैं, इसके लिए बहुत सारी इस न्यूज़ में बात की गई थी किस तरीके से कर रहे हैं, किस तरीके के ट्रैकर्स बिछाए गए हैं, ये अपने प्रे को उसका कुछ नहीं छोड़ते बेसिकली, तो जब सिंस कुछ छोड़ते नहीं है तो ट्रेस करने के लिए कुछ नहीं रहता है, सो इसी के लिए डिफरेंट तरीके के जो मेजर्स हैं यहाँ पर लिए जा रहे हैं। जब ये आएगा तो हम लोग इसके बारे में और बात करेंगे। नेक्स्ट आ गई हमारी news, drones use to check illegal cultivation Pong wetland. अभी क्या होता है, सेंचुरी एरिया बहुत बड़ा एरिया होता है, है ना, उसमें क्या होता है, जो आपके फॉरेस्ट ऑफिसर्स होते हैं उनके हिसाब से या उनसे परमिशन लेके वहाँ पर कल्टीवेशन की जाती है। और स्पेशली हम लोग जब पोंग डैम की बात करते हैं, पोंग वेटलैंड की बात करते हैं, तो ये बहुत ज़्यादा बड़ा एरिया है, लोगों की ज़मीनें हैं यहाँ पर। तो फार्मर्स क्या करते हैं, अपना लैंड जो है कल्टीवेट करने के लिए आ जाते हैं। लेकिन यहाँ पर एक और इशू है कि बहुत सारी माइग्रेटरी स्पीशीज़ भी आती है। As I told you there are around 55,000 birds जो हर साल जो है यहाँ पर माइग्रेट करते हैं फ्रॉम जो आपका uh, थोड़ा सा यहाँ पर मिड वेस्ट है, कजाकिस्तान वाला एरिया, अफगानिस्तान, वहाँ से ये सारे के सारे माइग्रेटरी बर्ड्स आते हैं। तो इसी के लिए इस एरिया में स्पेसिफिकली कल्टीवेशन इलीगल किया गया है। और सिंस uh, जो आपका सिंस राबी सीज़न आ गया है अभी, तो फार्मर्स जो है जाते हैं, तो अभी ड्रोन्स के द्वारा यहाँ पर जो है चेक किया जा रहा है कि वो यहाँ पर कल्टीवेशन ना करें। तो क्या क्या एस्पेक्ट रहे, सबसे पहले आपको पोंग डैम के बारे में पता चला कि वहाँ पे कितना ये इंपॉर्टेंट वेटलैंड है, कितने सारे माइग्रेटरी स्पीशीज आते हैं। इस एरिया में कल्टीवेशन जो है वो इलीगल है, और दूसरी बात जो है ड्रोन्स का यूज़ जो है वो भी यहाँ पर किया जा रहा है to check the illegal cultivation. बहुत सारे एस्पेक्ट्स में आप इसको यूज़ कर सकते हो। लास्ट न्यूज़ है आज की हमारी, high density orchards boon for apple economy. So apple वैसे भी himachal में बहुत इंपॉर्टेंट है, 49% एरिया में जो है ये उगाया जाता है फ्रूट्स की जब हम लोग बात करते हैं, और 85% फ्रूट कल्टीवेशन में से 85% आपका क्या होता है, एप्पल होता है, राइट। तो उसी में उसको भी हम लोग इंक्रीज कर रहे हैं हाई डेंसिटी प्लांटेशन करके। सो ये this is done under the Himachal Pradesh horticultural development project. और कौन इसको फंड कर रहा है? तो आपका वर्ल्ड बैंक कर रहा है। तो उसी में जो है अभी हम लोग क्या देख रहे हैं कि वो जो आपका डेंसिटी है प्लांट्स का वो भी इंक्रीज किया गया है, जिसकी साथ में प्रोडक्टिविटी जो है वो भी now it has increased, right. So that is it for today. I hope आपको ये लेक्चर पसंद आया होगा। Do like, share and subscribe and thank you for watching.